A news update sponsored by RS Academy, second floor, Rama Govind Palace, Sirmaur Chauraha, Rewa.
नमस्कार, आप देख रहे हैं vindhyatimes और मैं हूं आपके साथ स्वाति। सरकारें भले ही लगातार तरक्की के दावे करें, लेकिन एक शर्मनाक सच्चाई आज भी हमारा सिर नीचा कर देती है। देश में तरक्की तो हुई है, लेकिन सिर्फ अमीरों की। यहाँ गरीब फटेहाल हैं और लगातार गरीब ही होते जा रहे हैं। गरीबों के लिए सरकारी योजनाएं तो हैं, परंतु इनका असर कहीं दिख नहीं रहा है। आपको यह जानकर आश्चर्य होगा कि दुनिया में सबसे ज्यादा गरीब भारत में ही रहते हैं। यहाँ 22.89 करोड़ लोग काफी गरीब हैं। उनकी आर्थिक हालत बेहद खराब है। भरपेट भोजन न मिलने की वजह से भारत में 1.7 करोड़ लोग बीमारियों के शिकार हैं। दुनिया भर में असमानता और गरीबी पर काम करने वाली अंतर्राष्ट्रीय संस्था ऑक्सफैम ने एक चौंकाने वाली रिपोर्ट जारी की है। रिपोर्ट में कहा गया है कि दुनिया में सबसे ज्यादा गरीब आज भी भारत में ही रहते हैं। आर्थिक असमानता के चलते देश के 70% लोगों को बेहतर स्वास्थ्य सुविधाएं और पौष्टिक आहार नहीं मिल पाते हैं। अच्छा भोजन नहीं मिलने के कारण 1.7 करोड़ लोग अलग-अलग तरह की बीमारियों से ग्रसित हो गए। पिछले 2 सालों में सिर्फ अमीरों की संपत्ति ही नहीं बढ़ी, बल्कि अमीरों की संख्या में भी इजाफा हुआ है। रिपोर्ट के अनुसार इस बीच देश में 62.74% अरबपति बढ़ गए। हेल्थ केयर और फार्मा सेक्टर में 7 नए अरबपति शामिल हुए। कुल 32 अरबपति हेल्थ सेक्टर से हैं, 31 अरबपति मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर से हैं। कॉर्पोरेट टैक्स में साल 2019 में भारत सरकार ने छूट दी थी। इसके चलते उद्योगपतियों को साल 2021 में 1,03,285 करोड़ रुपए का लाभ मिला। यह लाभ देश के 1.4 साल के लिए मनरेगा बजट के बराबर है। वहीं 2018 में 19 करोड़ भूखे लोग थे, जिनकी संख्या साल 2022 में बढ़कर 35 करोड़ हो गई। वहीं अरबपतियों की संपत्ति में हर एक मिनट 2.5 करोड़ रुपए की बढ़ोतरी हुई है। 2 साल में देश के टॉप अरबपतियों की संपत्ति में 121% का इजाफा हुआ है और पूरी दुनिया में सबसे ज्यादा 22.89 करोड़ गरीब भारत में रहते हैं। सरकारी रिपोर्ट में महंगाई दर कम है, पर धरातल पर इसकी हकीकत कोसों दूर है। सोचने का विषय है कि देश में जहां दिनों दिन गरीबी बढ़ रही है और लोगों की औसत आय में कमी हो रही है, वहीं महंगाई ने नीम में करेले का काम किया है। जहां दिन प्रतिदिन बढ़ती महंगाई आम आदमी की कमर तोड़ रही है। महंगाई के कारण जहां एक ओर अन्य वर्ग के लिए थाली महंगी होती जा रही है, वहीं दूसरी ओर गृहिणियों का घरेलू बजट भी बिगड़ रहा है। वहीं आटे के दाम में बढ़ोतरी हुई है, जो चिंताजनक है। सरकार ने महंगाई दर को निचले स्तर पर दिखाया है, लेकिन बाजारों में हकीकत इससे कोसों दूर देखने को मिल रही है। आलम यह है कि महंगाई आम आदमी की कमर तोड़ रही है।
वर्तमान स्थिति यह है कि अमीर और अमीर होता जा रहा है, जबकि गरीब और गरीब होता जा रहा है। गरीबी का मुख्य कारण भारत में विशाल जनसंख्या का होना है। देश में गरीबों की अधिक जनसंख्या होना और शिक्षा के अभाव में विशाल जनसमूह को कार्य तथा रोजी की प्राप्ति नहीं होती। इसके साथ ही बेरोजगारी भारत की निर्धनता वृद्धि करने का प्रमुख कारण है। रोजगार में कमी के कारण गरीबी बढ़ रही है। सरकारी योजनाएं तो हैं पर गरीबों को उनका लाभ नहीं मिल पा रहा है। विभिन्न गरीबी निवारण योजनाओं का सरकार द्वारा क्रियान्वयन न कर पाना गरीबी का एक और कारण है। इन योजनाओं के विफल होने के कारण गरीबों की संख्या जस की तस बनी हुई है।
A news update sponsored by RS Academy, second floor, Rama Govind Palace, Sirmaur Chauraha, Rewa.